मैं, मेरा नाम Xavier Charles है। मैं एमपी का रहने वाला हूँ। मैं इधर आके सेटलमेंट हुआ हूँ। मैं फ़ौज से रिटायर एक्स सर्विस मैन हूँ। मैं फ़िलहाल बैंक में जॉब कर रहा हूँ, सिक्योरिटी गार्ड। मैं CARE हॉस्पिटल में इससे पहले भी एक दफ़े, एक पाँच साल पहले मैं आया था। मेरे को इधर रिब्स में सड़ गया, रिब्स में पस आने लगा इधर से। और डॉक्टर हॉस्पिटल में भी गया हूँ, लेकिन इसके ऑपरेशन के बारे में मेरे को तीन बार मेरे को वापस कर दिया। ये चेस्ट का ऑपरेशन के लिए मैं नहीं करूँगा नहीं करूँगा करके लास्ट में मेरा भाई था, ये मेरे को लेके आया हॉस्पिटल CARE में। एक ही बार में दिखा के मेरे को एडमिट कर लिया, दूसरे दिन एडमिट कर लिया। फिर वो थोड़ा देखे, फिर मेरे को बोले यही काम, बोला रिस्क लेना पड़ेगा तुम्हारे को, ये ऑपरेशन थोड़ा डेंजर है, हार्ट के ऊपर है रिब्स, उसको काटने से हो सकता हार्ट में भी लग सकता। डॉक्टर से मेरे को बहुत अच्छा सपोर्ट मिला है। डॉक्टर हमेशा बोलता घबराओ नहीं, हिम्मत से काम करो, जैसे जैसे मैं बोलता हूँ वैसे वैसे आप उसको फॉलो करते रहो। ये आप सोच के रहोगे कि मेरे को ये हो गया वो हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे जैसे मैं करता रहूँ वैसे करते रहो। तो मैं सोचा ये रह नहीं काटेंगे तो भी मरना है, ये निकलता पस, ये पूरा भीग जाता था मेरा पस से। तो मैं साइन कर दिया, मैंने कहा जाने दो, जाने से ठीक है रहने से भी ठीक है करके मैं अपने हिम्मत करके डॉक्टर का बात सुन के मैंने कर दिया। उसी में डॉक्टर आया, फिर दो चार दिन बेड में रखा, मेरे को ले गए ओटी में, ऑपरेशन करके उन्होंने अपना पूरा एक रिब्स निकाल दिया मेरा। वो रिब्स तो बिल्कुल सूख गया, अभी कुछ दर्द भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। यहाँ तो मालूम पड़ता है कि रिब्स है कि नहीं है करके, कुछ भी नहीं, वैसे ही पहले जैसा है। इसलिए मुझे ये CARE हॉस्पिटल के बारे में पहले से मालूम था। मेरा तकलीफ़, मुझे शुगर था, शुगर से पैर में छोटा घाव आया और वो जाके सेप्टिक हो गया। सेप्टिक होने के बाद मैं Dr. Saleem साहब के पास आया, उन्होंने दिखाया कुछ दिन तक, दो दिन के बाद उन्होंने बताया तुम्हारा टांग कटेगा। फिर मैं डॉक्टर साहब से कुछ रिक्वेस्ट किया, सर टांग नहीं कटना चाहिए करके। फिर डॉक्टर साहब बोले तुम कहीं भी दिखाओ, कोई भी दवाई करो, टांग तो ठीक होगा नहीं। फिर मैं घर चला गया। घर जाने के बाद दूसरे दिन आके मैं एडमिट हो गए। मैं डॉक्टर साहब से बोला मैं अपना टांग कटाऊंगा, साइन कर दिया। बारह तारीख जनवरी बारह तारीख को मैं एडमिट हुआ, चौदह तारीख को मेरा टांग कट गया। और मेरा दो महीने तक तो ऐसे ही ट्रीटमेंट चलता रहा। सिस्टर ये क्या नाम धनलक्ष्मी और एक सिस्टर और थी, इन्होंने मेरा बहुत हेल्प किया ड्रेसिंग में। मैं चिल्लाता रहा ड्रेसिंग में, उनको कुछ कुछ भी बोला पर वो लोग अपना काम करते रहे। इस मेरा दो महीने में मेरे को आराम मिलने लगा, पैर सूखने लग गया। फिर दो महीने के बाद उन्होंने बोला अभी ठीक है, ड्रेसिंग थोड़ा ठीक है, अभी जा सकते हैं, अभी थोड़ा ड्रेसिंग के लिए नहीं आना करके। फिर मैं जाके अपना नाप दिया। फिर नाप के लिए एक बीस पच्चीस दिन लग गया।
वो पैर आया, अभी पैर फंसा के मैं थोड़ा ट्रेनिंग भी किया उसके बारे में, अभी थोड़ा चलने लगा हूँ। अभी मेरे को कोई तकलीफ़ नहीं है। हॉस्पिटल अच्छा है, हॉस्पिटल में ऐसा कोई भी नहीं है, सब मिलजुल के काम करते, जो भी बोलो सब काम करते हैं, जिसको बुलाओ वो आता है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है हॉस्पिटल में। हॉस्पिटल तो हमारी तरफ से बहुत अच्छा है। मैं Dr Saleem का आभारी हूँ कि जो उनके हाथ में मैं आया हूँ, मेरा टांग ठीक किया, नहीं तो मेरा टांग तो क्या मैं ज़िंदगी से चला जाता। अभी लाइफ स्टाइल बिल्कुल फर्स्ट क्लास है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ड्यूटी जाता हूँ आता हूँ।